Friends, India versus Sri Lanka के बीच आज तीसरा टी ट्वेंटी मैच खेला जाना है, फाइनल टी ट्वेंटी मैच खेला जाना है। इससे पहले दो टी ट्वेंटी मैच में एक टीम इंडिया और एक श्रीलंकाई टीम ने जीत लिया है। आज का मैच यहाँ पे निर्णायक होने वाला है, जो कि राजकोट में खेला जाना है। शाम सात बजे से आज ये मैच है। तो कौन-कौन से प्लेयर होंगे, टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन क्या होगी, उसके ऊपर बात करने वाले हैं और क्या-क्या गलतियां हैं, क्या अपडेट है, सब कुछ आज के इस वीडियो में पता चल जाएगा। उससे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो है टी ट्वेंटी मैच का आज जो फाइनल तीसरा मैच है वो खेला जाना है राजकोट। पिछले मैच का अगर आपको एक समरी दे दूं तो पिछले मैच में सबसे बेहतरीन जो कि SuryaKumar yadav ने यहाँ पे इक्यावन रन बनाए थे। उसके अलावा ऑलराउंडर यहाँ पे प्रदर्शन किया था अक्षर पटेल, जिन्होंने पैंसठ रन सिर्फ और सिर्फ इकतीस गेंदों में यहाँ पे बनाए थे, जिसमें तीन चौके और छः छक्के शामिल है। टीम इंडिया की तरफ से और कोई ऐसा बल्लेबाज नहीं है जिसने अच्छा यहाँ पे प्रदर्शन किया हो। टीम इंडिया ने 20 ओवरों में 8 विकेट पे 190 रन ही बनाए और श्रीलंका यहाँ पे 16 रनों से मैच जीत गई। श्रीलंका की तरफ से यहाँ कुशल मेंडिस ने यहाँ पे बावन रन सिर्फ इकतीस गेंदों में, जबकि शंका जो कि कैप्टन है सिर्फ 22 बॉलों में छप्पन रन की बेहतरीन पारी खेली और not out रहे। टीम इंडिया के लिए यहाँ पे अक्षर पटेल ने दो विकेट जबकि उमरान मलिक ने तीन विकेट लिए। पर आज के लिए टीम इंडिया की जो प्लेइंग इलेवन हो गई तीसरे टी ट्वेंटी मैच में, यहाँ पे शायद संजू सैमसन को आज फिर मौका नहीं मिलेगा क्योंकि वो यहाँ पे अनफिट है। उसके अलावा पिछले मैच का जो एक मोस्ट हाईलाइटेड एक चीज़ था कि यहाँ पे टीम इंडिया की तरफ से हार का एक मेन रीज़न ये भी था कि यहाँ पे टीम इंडिया ने बहुत ज़्यादा नो बॉल फेंके, जिसकी वजह से नो बॉल में करीबन टीम इंडिया को छः नो बॉल फेंके और जिसमें टीम इंडिया को यहाँ पे बीस से पच्चीस रन गंवाने पड़े। हर नो बॉल पे यहाँ पे छक्का था, एक दो नो बॉल को छोड़ के, जिसकी वजह से team India second T twenty match यहाँ पे हार गई। hardik pandya की अगुवाई में आज जो है तीसरा टी ट्वेंटी मैच खेला जाना। इससे पहले hardik pandya की अगुवाई में सात टी ट्वेंटी मैच खेले गए हैं। अगर second T twenty match Hardik Pandya जीत जाते तो एक अलग रिकॉर्ड बना देते, जबकि यहाँ पे बहुत सोशल मीडिया पे hardik pandya अभी यहाँ पे ट्रोल हो रहे क्योंकि सेकंड मैच वो जीत सकते थे टी ट्वेंटी मैच। फिलहाल फाइनल मैच में आपकी क्या राय है कमेंट्स करके ज़रूर बताना। I hope टीम इंडिया जीते।